उत्तराखंड में सत्ता में वापसी के प्रयासों में लगी कांग्रेस पार्टी को इस बार सबसे ज़्यादा उम्मीद दलित वोटों के अपने पक्ष में आने की है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat 2017 की हार के बाद से ही चिंतित थे कि उत्तराखंड में करीब 17 फीसद दलित जो कभी कांग्रेस की झोली में हुआ करते थे, उनके हाथ से चले गए। बकौल Harish Rawat, ऐसा इसलिए हुआ कि कांग्रेस में सबसे बड़ा दलित चेहरा Yashpal Arya पुत्र Sanjiv Arya के साथ चुनाव से ठीक पहले भाजपा में चले गए। इस पर तब Harish Rawat ने अपनी टीस व्यक्त भी की थी कि यदि यशपाल उनके साथ होते तो कांग्रेस पार्टी 11 की जगह कम अंतर से हारी करीब 22 सीटें और जीतती। इधर पंजाब में परिस्थितिजन्य कारणों से एक दलित चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री बने तो पंजाब के प्रभारी Harish Rawat की वही टीस फिर उभर आई। बोले, वह उत्तराखंड में भी किसी दलित के बेटे को CM देखना चाहते हैं। उनकी यह बात Yashpal Arya के कानों में पड़ी तो उनके भीतर दबी छुपी CM बनने की इच्छा हिलोरे मारने लगी। Harish Rawat की सरकार के दौर में रूठने की उनकी बीमारी एक बार फिर बाहर आई तो CM पुष्कर धामी उन्हें चाय चाय पर मनाने पहुंच गए। लेकिन यशपाल सिर्फ चाय से मानने वाले नहीं थे। ऐसा उन्होंने कुछ ही दिन बाद भाजपा छोड़ कांग्रेस में लौटकर बता दिया। उनकी घर वापसी के माध्यम बने नेता प्रीतम सिंह, जिन्होंने ही सबसे पहले Harish Rawat के दलित के बेटे को मुख्यमंत्री देखने के बयान का विरोध किया था, क्योंकि वह अपने पुराने बागी नेताओं को वापस लौटाकर Harish Rawat के बरक्स खड़ा होना चाहते थे, सो उन्होंने भी यशपाल को माध्यम बनाया। Harish Rawat कहाँ पीछे रहते, उन्होंने भी तत्काल मोर्चा संभाला और यशपाल व संजीव को अपने घर ले जाकर अनचाहे भी पत्नी से उनकी आरती करवाकर दिखाने की कोशिश की कि वह यशपाल के कांग्रेस में आने से खुश हैं। लेकिन खुद को स्वयंभू तरीके से भावी मुख्यमंत्री के रूप में पहले से ही आगे कर रहे Harish Rawat के मन के भीतर की वास्तविक इच्छा जल्द ही तब सामने आ गई जब एक टीवी कार्यक्रम में वो मुख्यमंत्री बनने के प्रश्न पर लपेटे गए। देखें किस तरह।
पहला सवाल कैमरा पे दिखा दीजिएगा। Harish Rawat उत्तराखंड के अगले मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं।
तो देखा आपने, यहाँ उन्होंने हाथ में तख्ती लेकर कहा हाँ, यानी वह मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं। साफ है, यदि वह मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं तो कैसे किसी दलित को मुख्यमंत्री बनते देख सकते हैं। इसका जवाब नैनीताल में यशपाल के करीबी नेता ने भी यह कहकर दिया कि Harish Rawat किसी दलित को मुख्यमंत्री बनाने के बारे में अकेले निर्णय नहीं ले सकते। सो असल बात यह है कि कांग्रेस व Harish Rawat वास्तव में नहीं चाहते कि कोई दलित मुख्यमंत्री बने, वरन केवल इतना चाहते हैं कि ऐसा कहकर वो कांग्रेस पार्टी से अलग हुए दलित वोटों को अपने पक्ष में आकर्षित कर सकें, सिर्फ उन्हें झांसा दे सकें कि उनका बेटा भी मुख्यमंत्री बन सकता है। क्योंकि यदि वह वास्तव में किसी दलित के बेटे को मुख्यमंत्री के रूप में आगे करते हैं तो उन्हें राज्य की करीब सत्तर फीसदी सवर्ण आबादी के नाराज होने का भी खतरा है।
इससे भी बड़ा खतरा यह है कि मुख्यमंत्री चूंकि वह स्वयं बनना चाहते हैं तो उनके मुख्यमंत्री बनने का रास्ता बंद हो सकता है। ऐसे में इशारे साफ हैं कि कांग्रेस किसी Dalit को राज्य का अगला मुख्यमंत्री बनाना नहीं चाहती है या केवल दलितों के वोट हासिल करना चाहती है। आगे देखने वाली बात यह होगी कि दलितों को कितना यह बात समझ में आती है अथवा कितना वह इस झांसे में आते हैं, इस पर ही कांग्रेस और उत्तराखंड की राजनीति 2022 के बाद आगे बढ़ेगी। विस्तृत समाचार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करें ताकि हमारे वीडियो समाचार आपको सबसे पहले मिल सकें। और हाँ, हर रात ठीक नौ बजे हमारा वीडियो समाचार भी देखना न भूलें। धन्यवाद।